Hi friends, welcome to my G I Tube channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ how to fill self declaration form in Air Suvidha app, Air Suvidha portal. Self declaration form को किस तरह fill करते हैं online, वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह के लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने गूगल क्रोम ओपन करें। उसके बाद आप यहाँ पे टाइप करें Air Suvidha portal. First option show हो रहा है Air Suvidha Covid nineteen New Delhi airport. First वो सेलेक्ट करें आप। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आएगा आपके सामने। तो सबसे पहले आप ये पैसेंजर एडवाइजरी पढ़ लीजिए। इस पर लिखा है as per the latest government guidelines it is mandatory for passenger arriving in six metro cities from at risk countries Mumbai, Delhi, Kolkata, Chennai, Bengaluru, Hyderabad to pre book their COVID nineteen test with effect from twenty December twenty twenty one onwards. यानी इसका मतलब ये है कि बीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से ये छः मेट्रो सिटीज़ को जो भी आएगा पैसेंजर अब्रॉड से, उसको पहले प्री बुक करना होगा कोविड नाइन्टीन टेस्ट। ये एयरपोर्ट पे आने से पहले। ये किस तरह बुक करते हैं, वो हम बुक करते हैं Air Suvidha portal में। और ये टेस्ट सिर्फ वही कंट्रीज़ में रहने वालों के लिए एप्लीकेबल है जो एट रिस्क कंट्रीज़ में आते हैं। अब एट रिस्क कंट्रीज़ कौन से हैं, तो उसके लिए आपको गूगल पे चेक करना पड़ेगा कि वो कौन से कंट्रीज़ हैं। मैं आपको इसी वीडियो में बता भी दूंगा कि एट रिस्क कंट्रीज़ कौन से हैं। एट रिस्क कंट्रीज़ कौन से हैं वो मैं आपको अभी बताऊंगा। यहाँ पे देखिए, at risk countries. India has classified certain countries based on the current COVID nineteen situation as high risk countries, which are as follows. Number one, countries in Europe including the United Kingdom. Second, South Africa. Third one है Brazil. Fourth one है Botswana. Fifth one है China. Sixth one है Mauritius and seventh one है New Zealand. Eighth one है Zimbabwe. Ninth Tanzania, Hong Kong, Israel, Congo, Ethiopia, Kazakhstan, Kenya, Nigeria, Tunisia and Zambia. ये कंट्रीज से आने वाले जो भी लोग हैं उनको pre book COVID nineteen test register करना होगा Air Suvidha portal में। ठीक है, ओके। चलिए दोस्तों, वीडियो आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले आप फुल नेम, यहाँ पे आपका फुल नेम मेंशन कीजिए जो आपके पासपोर्ट में है। जैसा कि एग्जांपल, आपका नाम है मनोज तिवारी, अगर आपका फर्स्ट नेम है मनोज और सर नेम है तिवारी तो आप मनोज तिवारी यहाँ पे मेंशन करना होगा फुल नेम में, ठीक है। उसके बाद आप आइए second option date of birth, आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है पासपोर्ट में वो डालिए यहाँ पे। इसके बाद जेंडर, उसके बाद आप चेक की यहाँ पे देखिए flight number arriving in India, यहाँ पे आप केयरफुली आपको fill करना होगा। जैसा एग्जांपल आप ट्रैवल कर रहे हैं दम्माम से हैदराबाद, आपकी फ़्लाइट है वाया शारजा, तो आप फ़्लाइट नंबर कौन सा मेंशन करेंगे? सिर्फ जो शारजा से हैदराबाद जाने वाली फ़्लाइट है ना, वही आप फ़्लाइट नंबर आपको मेंशन करना होगा, क्योंकि यहाँ पे ब्रैकेट में क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि अराइविंग इन इंडिया। इसका मतलब ये है कि जो फ़्लाइट से आप इंडिया आ रहे हैं वो फ़्लाइट का नंबर चाहिए, ना कि दम्माम से शारजा आ रहे हैं वो फ़्लाइट का नंबर। शारजा से हैदराबाद जा रहे हैं ना, तो शारजा से हैदराबाद या शारजा से मुंबई, जो भी आप आ रहे हैं, किधर भी जिधर भी आप आ रहे हैं, तो वो जहाँ से कनेक्टिंग है वहाँ की फ़्लाइट नंबर का नंबर यहाँ पे डालना होगा आपको, ठीक है। उसके बाद आप आइए नेक्स्ट सीट नंबर पे, जो भी सीट नंबर है वो आपकी फ़्लाइट टिकट पे मेंशन रहेगा, थर्टीन ए या thirteen F, fourteen F, nine A, जो भी है व्हाटएवर, आप यहाँ पे सीट नंबर अपना मेंशन कीजिए। उसके बाद आप आइए पी एन आर नंबर में, पी एन आर नंबर भी आपको टिकट में मेंशन रहेगा, आप वही देख के यहाँ पे fill कर लीजिए। नेशनलिटी, आपकी जो भी नेशनलिटी है, जो भी इन the sense ये तो इंडिया के लिए ही है, आप इंडिया सेलेक्ट कीजिए यहाँ पे। पासपोर्ट नंबर तो आपके पासपोर्ट पे रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे दिया हुआ है upload your passport copy, upload your passport scan copy, जो भी स्कैन आप कर रहे हैं पासपोर्ट कॉपी को क्लियरली, वो वन एम बी से अंदर होना चाहिए उसका साइज़, पासपोर्ट कॉपी का साइज़ वन एम बी के अंदर ही रहेगा तो यहाँ पे लेगा, नहीं तो यहाँ पे वो फाइल को सेलेक्ट नहीं करेगा। और फाइल नेम आपको रखना है only hyphen and underscore permitted. यहाँ पे क्लियरली मेंशन हुआ है कि आप अपने पासपोर्ट की जो स्कैन कॉपी है उसको आप रीनेम सिर्फ हाइफन यानी कि डैश या अंडरस्कोर जो रहता ना लाइन, वही आपको फाइल नेम देना होगा, ना कि पासपोर्ट स्कैन कॉपी या स्कैन पेज या स्कैन डॉक्यूमेंट, ऐसा कुछ भी नेम नहीं रहना चाहिए, नहीं तो यहाँ पे वो अपलोड नहीं होगा फाइल, ठीक है। उसके बाद आप डेट ऑफ अराइवल पे डेट ऑफ अराइवल सेलेक्ट कीजिए, जो भी आपका अराइवल डेट है इंडिया में। उसके बाद कंट्री ऑफ डिपार्चर, आप किस कंट्री से ओरिजिन, मतलब आप एग्जांपल आप निकल रहे हैं दमाम, दमाम अगर आप दमाम से फ़्लाइट पकड़ रहे हैं तो वही दमाम यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए। और उसके बाद are you taking a connecting domestic flight, अगर आप डोमेस्टिक फ़्लाइट ले रहे हैं इंडिया उतर के तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा यस। अगर नहीं ले रहे हैं डोमेस्टिक फ़्लाइट, बस इंटरनेशनल फ़्लाइट, इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे लैंड करके वहाँ से आप बाय कार या बाय बस जैसे भी आप ट्रैवल कर रहे हैं तो आप सेलेक्ट कीजिए नो। उसके बाद आप आइए upload R T P C R negative test certificate.
Upload R T P C R negative certificate, ये आपके R T P C R test report negative रहना चाहिए, वो यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा। उसका भी file size same one M B और उसका भी file name same only hyphen या अंडरस्कोर यही रहना चाहिए। अगर आप टेस्ट सर्टिफिकेट लिखेंगे तो वो नहीं लेगा। उसके बाद आपने पी सी आर टेस्ट कब दिया है, कब कराया है, वो डेट यहाँ पर आपको लिखना होगा। उसके बाद आपकी अपलोड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट, यहाँ पे आपको अपनी दोनों डोजेस की वैक्सीन सर्टिफिकेट, अगर आप बूस्टर भी लिए हैं तो बहुत अच्छी बात है, वो भी आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। उसका भी सेम फाइल साइज़ एक एम बी से ऊपर नहीं होना चाहिए और उसका भी file name same only hyphen and underscore permitted रहना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप date of final dose of vaccination यहाँ पे आप मेंशन कीजिए। आपके वैक्सीन सर्टिफिकेट में ये लिखा हुआ रहेगा फाइनल डोज आपने कब लिया है, तो वही आप वो देख के यहाँ पे डेट लिख दीजिए। उसके बाद सिटी ऑफ डिपार्चर, आप किस सिटी से डिपार्चर हो रहे हैं, जैसे एग्जांपल आप जद्दा से, दम्माम से, रियाद, जजान, जहाँ से भी आप निकल रहे हैं वहाँ सिटी का नाम लिखिए। उसके बाद first airport of entry, first airport of entry यानी आपकी एंट्री कौन से एयरपोर्ट पे फर्स्ट हो रही है, मतलब आप इंडिया में कौन से एयरपोर्ट को फर्स्ट लैंड कर रहे हैं, यहाँ पे एयरपोर्ट्स के नेम है वो आप सेलेक्ट कीजिए यहाँ से। उसके बाद यहाँ पे है first airport entry of state, state का नाम कौन सा स्टेट है, जैसा कि मुंबई उतर रहे हैं तो महाराष्ट्र, हैदराबाद उतर रहे हैं आप तो तेलंगाना, विशाखापट्टनम आप उतर रहे हैं तो आंध्र प्रदेश, जो भी है आप यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद आपका फाइनल डेस्टिनेशन हाउस नंबर यहाँ पे मेंशन करना होगा। उसके बाद फाइनल डेस्टिनेशन स्ट्रीट विलेज आप यहाँ पे मेंशन कीजिए। उसके बाद फाइनल डेस्टिनेशन तहसील, उसके बाद final destination state union territories, final destination district city यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए। Final destination pin code, pin code भी आपको यहाँ पे डालना होगा। और यहाँ पे मोबाइल नंबर, इंडिया का मोबाइल नंबर या आपका सऊदी का भी अल्टरनेट मोबाइल नंबर यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट करके आप डाल सकते हैं। ऑप्शन दे रहा है अल्टरनेट, आपके पास अगर दो नंबर हैं या आप किसी रिलेटिव या फ्रेंड का नंबर डालना चाहते हैं तो यहाँ अल्टरनेट में आप डाल सकते हैं। फिर आपकी ईमेल आईडी यहाँ पे मेंशन करें आप। उसके बाद यहाँ पे शो हो रहा है are you experience are you experiencing any of the following symptoms, अगर आपको फीवर, कफ, रेस्पिरेटरी डिसीजेस है तो आप येस कीजिए, अगर नहीं है तो नो पे टिक मार्क कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है are you suffering from diabetes, hypertension, bronchial asthma, cancer, under immunosuppressive therapy, yes. आप जो भी देखिए ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए। अगर आपको है ये चीज़ डिसीजेस तो आप येस कीजिए, अगर नहीं है, आप इस कोई भी डिसीज़ में इन्वॉल्व नहीं है तो आप नो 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 सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद आप detail of the country visited last fourteen days, अगर आपने कोई कंट्री विजिट किया है लास्ट फोर्टीन डेज में तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कीजिए, वरना नन सेलेक्टेड कुछ भी मत सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ तीनों टिक मार्क पे, तीनों चेक बॉक्स पे आप टिक मार्क करके सबमिट कर दीजिए। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपका फॉर्म सक्सेसफुली fill हो जाएगा और आपको एयर सुविधा की तरफ से एक एक्नॉलेजमेंट रिसीव होगा आपकी ईमेल आईडी पे। तो वो ये एक्नॉलेजमेंट आपको प्रिंट लेके वैक्सीन सर्टिफिकेट के साथ आपको अपने साथ ले रखना होगा। एयरपोर्ट पे जो भी चेकिंग होगी वो पूछेंगे तो आप उनको ये बता सकते हैं कि आपने एयर सुविधा में ऑनलाइन पोर्टल ऑलरेडी register किया है। तो इस तरह से आप एयर सुविधा में self declaration form fill कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है इसमें तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं मुझसे।
अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।